देश की आज़ादी के बाद लोकतंत्र में चुनाव का प्रचलन चलता रहा। देश के नेता हर पाँच साल पर वोट मांगते रहे, लेकिन वोट की सियासत में जनता किस तरह से जल रही है या जनता के मुद्दे क्या है, ये गौण हो जाते हैं। जी हाँ, हम लगातार आपको सियासत से तो रूबरू कराते हैं, लेकिन जब चुनाव आता है तो हम भी जनता के बीच जाते हैं, जनता के बीच रहते हैं, लेकिन जरा हम जनता के बीच आकर समझने की कोशिश करते हैं। समझिए, ये सबसे नीचे पायदान के लोग हैं, जहां से देश की सबसे बड़ी शुरुआत होती है, यानी कि देश की आम जनता। देश की आम जनता पिस रही है महंगाई की मार, उसके बाद रोजगार, शिक्षा, घर चलाने की मार। दिन भर की मेहनत के बाद बात आती है पैसे कितने कमा लेते हैं। सवाल ये उठता है कि इसी पैसे से घर चलता है, लेकिन नेता आपसे वोट मांगने आएंगे। क्या लगता है इन आज़ादी के बाद कितना विकास हुआ?
क्या विकास होगा सर? जो पहले काम करते थे तो अच्छा घर पे लेके जाते थे, आज कितना भी बेच लेते हैं तो घर पे पूरा नहीं पड़ता है।
ये बताइए कि लोकतंत्र का ये प्रचलन है, वोट तो देना मजबूरी है, हमें आपको सबको देना है वोट, ये सब देश का संविधान है। नेता आ रहे होंगे, इस बार आपने क्या सोचा है, क्योंकि आप भी लंबा समय बिता दिए।
लेकिन हम शुरू से तो अब अभी तक जब माँ बाप हमेशा भाजपा में वोट देते हैं और शुरू से हम भी देते आ रहे हैं, तो उस पर ही देंगे।
नहीं ठीक है, वोट देना अच्छी बात है, लेकिन मुद्दे हैं कि gaya में क्या विकास हुआ। gaya में तो बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आपके दिल में होंगी, जो बचपन से देख रहे होंगे। आप ये कह रहे हैं कि रोजगार हम कर रहे हैं,
क्या विकास क्या होगा? यही थोड़ा रोड बना, रोड भी ऐसा बनता है कि हर हर बार टूट जाता है, हर बार उसको बनाना पड़ता है।
कुछ मुख्य मुद्दे gaya के।
मुख्य मुद्दा क्या होगा, हम लोग को दुकान मिलने वाला था तो दुकान तो मिला नहीं। दूसरी बात है कि पैसा मिलता है तो उस पर है कि हाँ हाँ।
चलिए, फुटपाथ की जिंदगी जो है उसमें भी कहीं ना कहीं दर्द है, तो फुटपाथ की जिंदगी में दर्द है। और ये gaya में हम हैं, gaya शहर की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। विकास के मुद्दे हैं, विकास के मुद्दे के साथ साथ जनता क्या कुछ कह रही है, और जनता जनार्दन के साथ साथ हम उस जनता के बीच जा रहे हैं जो जनता दिन भर की गाढ़ी कमाई का धूप में किस तरह से बैठकर, और ये देखिए यहाँ हम इसलिए आए कि यहाँ पर इनको मोदी जी होंगे या किन्हीं की सरकार होगी, ये पेट तभी भरेगा जब ये दिन भर अपनी रोजी रोटी चलाएंगे और यही साग सब्जी बेचकर शाम में इनका घर चलेगा। भाई चुनाव आता है ना तो नेताजी कहते हैं कि आइए वोट दीजिए, चाहे वो कोई भी पार्टी से हो। हम सियासत से अलग होकर जरा हम मुद्दों पर आ जाते हैं। gaya में विकास विकास होलो जी कि खाली ऐसी नेताजी आप रखूँ?
ऐसा ही देख रहे हैं ना विकास कितना हो रहा है, देख रहे हैं कितना विकास हो रहा है गांधी मैदान पे विकास हो रहा है, देख रहे हैं ना सामने ना है।
अरे नेताजी तो पहुँचतू घरे कि वोटवा दीजिए।
नेताजी पहुँचते घर है, घर है कहाँ पहुँचेगा नेताजी?
हाँ नहीं, चलिए, जीतने के बाद नेताजी चले जाते हैं सर, जीतने के बाद नेता चले जाते हैं।
जीतला के बाद नेताजी कहाँ?
हाँ, वो तो है।
सियासत है, संविधान है और हम बंधे हैं, लेकिन जनता के जो मुख्य मुद्दे हैं उससे लोग भटकते चले जा रहे हैं।
हाँ।
आज सियासत ये हो रही है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, किसकी पार्टी की सरकार बन जाए, युवा क्या कर रहा है या जनता को क्या तकलीफ है, कितना कैसा लगता है आपको, क्या इसको कैसे समझते हैं?
हालात ठीक नहीं है और क्या बताया जाए देश का, और क्या है यार के।
हम्म देश के हालात ठीक नहीं, क्या लगता है? आप तो लंबा समय बिताए हैं,
पहले कुछ था, अभी बहुत कुछ हो गया है।
क्या कमी नजर आती है?
कमी कमी हम क्या बोलने जाए, बाकी तो सब।
क्या मोदी ने काम किया इस देश में?
हाँ, कुछ तो काम हुआ है ऐसा।
मोदी ने काम किया, नरेंद्र मोदी ने।
हाँ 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 हाँ।
और तेजस्वी यादव को आपको कैसा लगता है चेहरा? क्योंकि लालू यादव एक समय बड़े नेता माने थे, लेकिन उन सब मुद्दों के अलावा gaya के मुद्दे क्या हैं और क्या लगता है आपको कौन नेता बेहतर?
ऐसे तो जीतन राम Manjhi निक, निकलेगा।
जीतन राम Manjhi अच्छे अच्छे व्यक्ति हैं।
हाँ हाँ।
चलिए, यहाँ पर आवाज़ उठी है जीतन राम Manjhi की। हम Manjhi बने या कोई और बने, लेकिन सियासत के सत्ता में सियासत का खेल बरकरार रहता है। इस सियासत के बीच यही वो लोग हैं जो अपनी रोजी रोटी के लिए जद्दोजहद करते हैं और दो वक्त की रोटी के लिए लगातार सड़कों पर रहते हैं। इधर आइए, फुटपाथ की दुकान चलाते हो भाई, क्या लगता है नेताजी तो बहुत बड़का बड़का बात बोलेंगे, क्या एकदम ही हो जाएगा, हाँ हेलीकॉप्टर से उड़ के नीचे, हाँ कुछ नहीं,
जी। हाँ। बोल बोल के गए तो कहाँ कुछ होता है, कुछ नहीं, कुछ नहीं होता है। बोल के तो जाते हैं ज़रूर, बाकी होता है कुछ नहीं।
यही फले बेच रहा है। और gaya में क्या लगता है जो नहीं हुआ,
हाँ बस। क्या है, मैं देख लीजिए वही सब है।
क्या कौची लगता है कि नहीं किया लोग होना चाहिए?
जो होना चाहिए विकास वो कहाँ होता है।
नहीं क्या जी, gaya में कुछ हो लो, कौन कौन बढ़िया सरकार लगता है कुछ बेहतर सरकार दे पाए?
क्या अच्छी बोल रहे हैं हमको। केंद्र सरकार की बात कर रहे हैं आप।
हाँ, केंद्र में अभी लोकसभा जो चुनाव हो रहा है gaya में, आपको
gaya में विकास ही क्या है, कुछ नहीं है।
अगर किसको वोट दीजिएगा?
ये तो सवाल, ये तो हमारा पर्सनल मामला, हम वोट किसको देंगे।
हाँ हाँ, ये तो बात सही है, पर्सनल मामला है।
<laughs>
जब विकास के बात आता है तो
विकास के बात आता है तो सरकार नहीं, वो भी पर्सनली मामला, लेकिन सरकार का पर्सनल मामला थोड़ी है, विकास का मामला आता है।
वो पर्सनल मामला ना है। चलिए, सरकार युवा है, क्या लगता है सोच क्या?
किस मामले में आप सोच पूछ रहे हैं?
रोजगार का मुद्दा है, शिक्षा का मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा है,
हाँ तो बेरोजगारी तो अभी है ही और बढ़ भी रही है।
बढ़ रहा है,
हाँ, महंगाई भी बढ़ रही है, बेरोजगारी भी बढ़ रही है।
महंगाई भी उतना ही।
सरकार।
लेकिन दिल में छुपा के रखा है कि कौन आगे बेहतर चेहरा होगा। चलिए, बहुत सारी चीजें हैं जो युवा जो है बता नहीं रहे हैं। और इस महंगाई की मार में देखिए, संतरा हो, अंगूर हो या सेब हो, महंगाई के साथ साथ शिक्षा, रोजगार, कई ऐसे मुद्दे हैं जिस मुद्दों को लेकर हम आप तक आए। gaya शहर से दिखा रहे हैं तस्वीरें और gaya क्या कुछ कहता है और भी तस्वीरें दिखाएंगे। फिलहाल इस तरह की तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए महुआ खबर। नमस्कार।